क्वेश्चन नंबर 102 आर एस अग्रवाल प्रतिशत चैप्टर। आज क्वेश्चन नंबर 102 से क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे बहुत इजी वे में। यहाँ से एक नया कॉन्सेप्ट मिलता है कि ऐसे प्रश्नों को कैसे करें। प्रश्न में बोला गया, किसी परीक्षा में 60 परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में तथा 70 परसेंट गणित में उत्तीर्ण हुए। यदि 20 परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण रहे हों तथा 2500 विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण रहे हों, कुल परीक्षार्थियों की संख्या कितनी है? ध्यान दो, ऐसे प्रश्न को सॉल्व करते समय आपको दो तो सब्जेक्ट के अलग अलग होना चाहिए। जैसे आपका इसमें बताया गया कि इंग्लिश, तो एक आपका इंग्लिश का ये सर्किल बना लिया, इंग्लिश सब्जेक्ट का। दूसरा उसने बोला है मैथ, तो दूसरा एक मैथ का बना लिया है। और दूसरा बोला है ओवरऑल दोनों में दोनों में पास होता है या दोनों में फेल होता है। एक बाद में यहाँ पर जो संख्या दे रखी होगी ये महत्वपूर्ण होगी कि जो ये 2500 जो दिया है, इसमें एक जो संख्या के रूप में 2500 दिया है, ये क्या है, ये देखना होता है। तो ये अनुत्तीर्ण का दिया है कि अनुत्तीर्ण हो रहे हो तो, तो पच्चीस सौ विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण का दिया है। किसका दिया है? उत्तीर्ण, यानी ये संख्या किसकी दी है? उत्तीर्ण का। तो आपको भी इसके अंदर जो भी प्रतिशत लिखने हैं वो उत्तीर्ण वाले ही लिखने हैं इसके अंदर। अगर ये संख्या उत्तीर्ण की, अगर लास्ट में जो पूर्णांक दिया, जो आपकी अंकों में नंबर दिया हो वो है, यदि वो उत्तीर्ण का दिया है तो इस इन दोनों सर्किल के अंदर और मध्य में उत्तीर्ण वाला ही परसेंटेज लिखेंगे। यदि अनुत्तीर्ण वाला दिया है ये तो यहाँ पर अनुत्तीर्ण ही लिखते हैं। ध्यान देंगे, ये इसका कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पर दिया साठ परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में तथा सत्तर परसेंट गणित में उत्तीर्ण हुए, और यहाँ भी उत्तीर्ण का ही दिया है, तो आपका यही लिख लेंगे साठ परसेंट और आपका सत्तर परसेंट। आगे दिया बीस परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण। अब जो बीस परसेंट दिया है जो बीच वाले के लिए, वो अनुत्तीर्ण का दिया है। मुझे के जब मैंने ये पूरा बनाया है उत्तीर्ण वाला, तो बीस परसेंट अगर अनुत्तीर्ण हुए तो उत्तीर्ण कितने हुए? हंड्रेड परसेंट, क्योंकि ओवरऑल जो होता है वो हंड्रेड परसेंट पे ही निकाला जाता है। अगर बीस परसेंट अनुत्तीर्ण हुए हैं तो उत्तीर्ण हुए हैं एट्टी परसेंट, अर्थात बीच में कितना आ जाएगा? एट्टी आ जाएगा, एट्टी परसेंट। अब क्या करते हैं, इन दोनों को ऐड कर देते हैं, अर्थात सत्तर और साठ को ऐड कर देते हैं तो छः दूनी बारह तेरह, एक सौ तीस आ जाता है। ध्यान देंगे बीच में जो भी नंबर होता है इसको किया जाता है माइनस, इससे एक सौ तीस, इन दोनों के टोटल से सदैव माइनस करते हैं। तो अस्सी में से आपका माइनस कर दिया एक सौ तीस, अर्थात जो निकला वो निकला आपका, आ, निकल के जो आया वो आया फिफ्टी।
अर्थात फिफ्टी परसेंट विद्यार्थी जो है निकल करके जो आंसर आया वो फिफ्टी परसेंट आया, जो उत्तीर्ण हुए हैं दोनों सब्जेक्ट में, जो उत्तीर्ण हुए हैं दोनों सब्जेक्ट में, अर्थात फिफ्टी परसेंट बराबर ये दे रखा है आपका कितना, पच्चीस सौ। टोटल पूछ रहा है कि टोटल विद्यार्थी कितने बैठे, तो हंड्रेड परसेंट बराबर पूछ रहा है, तो फिफ्टी परसेंट बराबर मालूम है तो हंड्रेड परसेंट यानी सीधा सीधा दोगुना हो जाएगा, तो पच्चीस सौ का दोगुना कितना हो गया, पाँच हज़ार। ये इसका आंसर प्राप्त हो जाता है। या इसको डिवाइड कर देंगे तो भी आंसर आ जाएगा, जीरो से जीरो ख़त्म हो गया, पाँच से काट देंगे, पाँच पंजे पच्चीस, अर्थात आ गया पचास, पचास सौ का गुणा हो गया तो आपका हो जाएगा पाँच हज़ार, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका आता है एक सौ तीन। एक सौ तीन नंबर प्रश्न को सॉल्व करेंगे। एक सौ तीन नंबर प्रश्न में दिया है, एक परीक्षा में बयालीस परसेंट अभ्यर्थी गणित में तथा बावन परसेंट अभ्यर्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए। ये दोनों ही अनुत्तीर्ण का प्रतिशत हुए हुए हैं। यदि सत्रह परसेंट अभ्यर्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हों तथा दोनों विषयों में छियालीस अभ्यर्थी उत्तीर्ण हों, यानी जो जो आपका मैंने बताया था जो अंक दिए हैं जो वो दिया है छियालीस, और वो भी छियालीस दिया किसका है, उत्तीर्ण वाला। छियालीस जो दिया है वो उत्तीर्ण वाला दिया है, तो छियालीस जब उत्तीर्ण वाला दिया है तो आपको जो ये सर्कलों के अंदर जो प्रतिशत में वैल्यू रखनी है वो उत्तीर्ण वाली ही बना करके रखनी है। जैसे कि इस प्रश्न में दिया है बयालीस परसेंट आपके विद्या अंग्रेजी, बयालीस परसेंट मैथ, यानी ये दे दिया मैथ का और ये दे दिया इंग्लिश का, दो बना लिए। अब मैथ में बता रहा है कि बयालीस परसेंट अभ्यर्थी अनुत्तीर्ण हुए, जबकि मुझे यहाँ उत्तीर्ण दिया है तो उत्तीर्ण वाला ही निकालना है, तो बयालीस का अपोजिट कर देंगे भाई, बयालीस अगर अनुत्तीर्ण हुए हैं तो उत्तीर्ण कितने हुए हैं, तो सौ में से बयालीस घटा देंगे, तो सौ में से जब बयालीस को घटाओगे तो कितना प्राप्त होगा, सौ में से बयालीस को घटाएंगे तो अट्ठावन प्राप्त हो जाएगा, यानी अट्ठावन परसेंट विद्यार्थी हो गए उत्तीर्ण। आगे दिया है बावन परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण रहे यानी फेल हुए, तो पास कितने हुए, जब बावन को लेस कर देंगे तो अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस परसेंट इसमें पास हुए हैं। क्योंकि ये पास था, उत्तीर्ण वाला दिया था तो मुझे यहाँ परसेंटेज जो लिखना है वो उत्तीर्ण वाला ही लिखना है। आगे लिखा दोनों सत्रह परसेंट अभ्यर्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए, तो यहाँ भी उत्तीर्ण वाला ही लिखना है। सौ को सौ में से सत्रह को लेस करेंगे, सौ में से पंद्रह लेस करेंगे, बचेगा पचासी, ठीक है, दो और घटा देंगे तो कितना बचेगा, तिरासी, अर्थात तिरासी परसेंट। वही सेम वही सिस्टम इन दोनों का टोटल करेंगे तो कितना, आठ आठ सोलह, और चार पाँच नौ और एक दस, यानी एक सौ छः प्राप्त होता है। एक सौ छः में से ये तिरासी जो है वो क्या कर दिया जाएगा, माइनस कर दिया जाएगा। छः में से तीन गए, तीन बचा, और आपका इधर दस में से आठ गया, दो, अर्थात तेईस परसेंट बचा। ये तेईस परसेंट जो बचा है वो छियालीस के बराबर दिया है, तो एक परसेंट बराबर निकालेंगे तेईस दूनी छियालीस, एक परसेंट बराबर निकलेगा दो। इसमें पूछा जाए पूर्णांक क्या है तो आपका सौ परसेंट बराबर पूछ लिया जाएगा, तो सौ प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा, सौ प्रतिशत बराबर सौ का गुणा हो जाएगा तो हो जाएगा आंसर दो सौ। यही इसका आंसर प्राप्त हो जाता है। अगला प्रश्न एक सौ तीन की बात करते हैं, एक सौ चार नंबर प्रश्न। एक सौ चार नंबर प्रश्न में दिया हुआ है, किसी कक्षा में बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थियों ने जीव विज्ञान तथा चवालीस प्रतिशत ने गणित विषय चुना। यदि प्रत्येक विद्यार्थी ने जीव विज्ञान तथा गणित में से कम से कम एक विषय चुना हो तो चालीस विद्यार्थियों ने ये दोनों विषय चुने तो कक्षा में कुल कितने अभ्यर्थी थे? प्रश्न को थोड़ा सा इन्होंने चेंज किया, ध्यान देंगे। दो सब्जेक्ट दे दिए हैं और दोनों सब्जेक्ट में परसेंटेज दे दिया है कि कम से कम विषय चुना, यानी कम से कम क्या है, एक विषय इन, इन विद्यार्थियों ने लिया है। तो हम सेवेंटी परसेंट जो दिया है आपका सेवेंटी टू परसेंट, एक सौ चार नंबर प्रश्न में सेवेंटी टू और फोर्टी फोर ये दोनों ऐड कर देंगे तो आपका ओवरऑल कितना परसेंटेज हो जाएगा, four two four two six और फोर सेवन, सात चार आपके ग्यारह, यानी एक सौ सोलह परसेंट हो जाएगा। जबकि टोटल जो संख्या होती है विद्यार्थियों की वो होती है हंड्रेड परसेंट, और ये सोलह परसेंट जो अतिरिक्त आया, तो जो अतिरिक्त जो सोलह परसेंट आया है, ये अतिरिक्त यानी हंड्रेड से जो ज़्यादा एक सौ सोलह परसेंट आया है, तो हंड्रेड से सोलह जो ज़्यादा आया है, इसका मतलब ये सोलह परसेंट ने दोनों सब्जेक्ट लिए हैं। तो सोलह परसेंट ने जो दोनों सब्जेक्ट लिए, उसमें दोनों सब्जेक्ट के लिए जो अंक दिया है वो चालीस विद्यार्थियों ने दोनों, तो चालीस सोलह बराबर कितना हो गया, चालीस। उसमें पूछा गया है कुल अभ्यर्थियों की संख्या, तो दोनों विषय में चुनेंगे तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे, हंड्रेड परसेंट इक्वल पूछ रहा है, तो एक परसेंट बराबर निकालेंगे तो आपका निकलेगा सोलह बटे चालीस, वो चालीस बटे सोलह, और आगे हंड्रेड परसेंट निकालेंगे तो चालीस गुणा हंड्रेड बटे आपके सोलह, चार चौकू सोलह और चार से फिर काट देते हैं पच्चीस आ जाता है, यहाँ बत, यहाँ पर बचा था टेन, तो आपका जो आंसर प्राप्त होता है वो दो सौ पचास प्राप्त हो जाता है। यही इसका आंसर है कि टोटल विद्यार्थी कितने थे, दो सौ पचास थे। अगला क्वेश्चन आता है एक सौ पाँच नंबर प्रश्न।
एक सौ पाँच नंबर प्रश्न को सॉल्व करते हैं। 105 नंबर प्रश्न में दिया है, एक कक्षा के तीन सेक्शन हैं जिनमें क्रम से 40, 50, 60 छात्र हैं। इनमें से क्रम से 10, 20 और 10 उत्तीर्ण हुए। पूरी कक्षा में कितने प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण रहे, यानी ये सेक्शन इसमें जो है तीन दिए हैं और तीनों सेक्शन में छात्रों की संख्या अलग अलग दे रखी है, चालीस, पचास और साठ। और तीनों सेक्शनों का प्रतिशत भी अलग दिया गया, इसका टेन परसेंट पास हुए और इसमें से ट्वेंटी परसेंट पास हुए और इसमें से नेक्स्ट वाले में से टेन परसेंट पास हुए। ओवरऑल पूछ रहा ओवरऑल ओवरऑल कितने परसेंट पास हुए, तो ओवरऑल पहले ये देखते हैं कि संख्या क्या निकल के आती। टेन परसेंट फोर्टी का टेन परसेंट निकालेंगे तो फोर ही निकलेगा, फिफ्टी का ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे तो टू फाइव जा टेन निकलेगा, टू फाइव जा टेन निकलेगा, और आपका सिक्सटी का टेन परसेंट निकालेंगे तो आपका सिक्स निकलेगा। इन सभी को ऐड कर देते हैं तो आपका आ जाता है ट्वेंटी, यानी ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी विद्यार्थी इसमें से पास हुए। अगर देखा जाए इसका पूर्णांक कितना है, पूर्ण पूर्णांक आपका sixty plus forty hundred one fifty है इसका, यानी वन फिफ्टी टोटल विद्यार्थी कितने थे, वन फिफ्टी थे। इन वन फिफ्टी में से पास कितने हुए हैं, बीस, बीस को प्रतिशत में बदलना है तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई और पूर्णांक से क्या किया जाता है, डिवाइड कर दिया जाता है। जीरो से जीरो कट हो गया, पाँच तीन पंद्रह और पाँच दूनी दस अर्थात दो दूनी चार, चालीस बटे कितना आया, तीन आया। इसको इसको आंसर की दृष्टि से देखते हुए सही बटे में चेंज करना है तो ते, आपका कितना आ जाएगा, तेरह तीन उनतालीस, यानी तेरह सही एक बटे तीन प्रतिशत इसका आंसर प्राप्त होता है। आगे डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।